सभी बच्चों को नमस्कार। आज हम आपका कार्यपत्र तिरपन दिनांक 9 नवंबर को जो आपको करना है उसको डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है आपका अनुवांशिकता एवं जैव विकास वाला पाठ चल रहा है। आज हम जानेंगे कि मनुष्यों में विभिन्न विशेषताओं को निर्धारित करने में अनुवांशिकता महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और ये कैसे निभाता है। ऐसे ही विशेषताओं में से एक है लिंग निर्धारण, जो हम किसी के जो है बच्चा जब होता है तो हम सोचते हैं कि लड़का हो गया लड़की, तो ये कैसे निर्धारित होता है ये हम जानेंगे। एक महिला लड़के को जन्म देगी या लड़की को, ये अनुवांशिकता पर निर्भर करता है। हमें ध्यान में रखना है कि मनुष्य के अंदर तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। गुणसूत्र मतलब क्रोमोसोम। इसका मतलब क्या हुआ, टोटल छियालीस जोड़े थे तो उनको हमने डबल कर दिया। प्रत्येक जोड़े में एक गुणसूत्र माँ से मिलता है और दूसरा पिता से। किसी भी बच्चे के अंदर जो आप देख सकते हो कि एक जो है माँ से मिलेगा और एक पिता से, तब जाता है ये। और स्त्री में लिंग सूत्र का पूर्ण युग्मक जो होता है वो दोनों एक्स होते हैं, लेकिन पुरुषों में ये एक एक्स होता है और एक वाई होता है। स्त्रियों में एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं और जबकि पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। उसके बाद आप देखोगे कि युग्मक के निर्माण के दौरान एक बच्चे को माँ से हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही मिलेगा, लेकिन बच्चे का जो लिंग पिता द्वारा प्राप्त गुणसूत्र द्वारा निर्धारित होता है। तो एक बच्चा जो अपने पिता के एक्स गुणसूत्र प्राप्त करता है वह लड़की होगी, और अगर जो बच्चा जो है वाई गुणसूत्र प्राप्त करता है तो वह लड़का होगा। तो आप चित्र में देख सकते हैं, हमने पढ़ा कि फीमेल जो है खाली एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं, मेल के अंदर एक्स वाई। इनके युग्मक बन गए हमारे एक्स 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 वाई। अगर एक्स से पिता का एक्स मिलेगा तो लड़की होगी, अगर मादा के एक्स से पिता का वाई मिलेगा तो लड़का होगा। तो इस तरह से पूरे 50-50 प्रतिशत चांसेस होते हैं कि दोनों में से कोई भी हो सकता है। इस प्रकार के बच्चे के लड़के या लड़की होने की संभावना समान है और बच्चे का लिंग पूरी तरह पिता द्वारा बच्चे के दिए गए गुणसूत्र पर ही, बच्चे को दिए गए गुणसूत्र पर निर्भर करता है। तो ये हमें ध्यान रखने वाली बात है जो हमारे समाज के अंदर गलत समझा जाता है। और भी कुछ रोचक तथ्य हैं, जैसे कुछ सरीसृपों में निषेचित अंडों को देने के तापमान से निर्धारित होता है कि अंडे में विकसित होने वाले संतति नर हो गए या मादा, बस बाहर का तापमान जो है उस टाइम जो दिया उन्होंने। कुछ प्राणी जैसे घोंघा अपना लिंग बदल सकता है, दर्शाता है कि लिंग निर्धारण हमेशा अनुवांशिक नहीं होता। प्रश्न उत्तर बहुत ही आसान है आज के। मानव में डैश लिंग सूत्र महिलाओं में उपस्थित होता है, तो इसमें आपने लिखना है एक्स एक्स, ठीक है। वह एक्स वाई लिंग सूत्र जो है किसमें होगा, पुरुषों के अंदर होगा। इसके अंदर आपको ये लिखना है कि पुरुषों के अंदर।
उसके बाद मानव में लिंग निर्धारण किस प्रकार होता है, चित्र बनाकर समझाइए। तो आपको जो है प्रश्न दो का ये उत्तर लिखना है पूरा यहाँ से, फीमेल में एक्स एक्स, मेल में एक्स वाई, और ये चित्र बनाकर आपको समझाना है कि कैसे जान। उपयुक्त को पढ़ने, पढ़कर मैंने लिंग निर्धारण के बारे में जाना कि बच्चे का लिंग, यहाँ से आपको लिखना है प्रश्न दो का उत्तर, ठीक है ना। ये उप, इसमें प्रश्न दो नहीं, जो ये वाला है इसका आपने यहाँ लिखना है, बच्चे का लिंग पूरी तरह से पिता द्वारा बच्चे के दिए गए गुणसूत्र पर निर्भर करता है। और अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो अपने शब्दों में यहाँ लिख सकते हो।